हम इस वक्त भगवानपुर में हैं। हमारे साथ Uttarakhand के पूर्व कैबिनेट मंत्री दर्जाधारी राव फरमूद जी मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि कांग्रेस की किस तरह से भगवानपुर में तैयारी है। फरमूद भाई, किस तरह से तैयारियां हैं 2022 चुनाव को लेकर?
देखिए, कांग्रेस जो है ममता राकेश को भगवानपुर विधानसभा चुनाव लड़ा रही है। शायद आज कुछ टिकट डिक्लेयर हो जाएंगे और उसके बाद पर्चा भरने के बाद जो है ममता राकेश को भारी मतों से जिताने की तैयारी है।
क्या देख रहे हैं चुनाव प्रचार, जो चुनाव आयोग ने रोक लगा रखी है, किस तरह से आप लोग चुनाव प्रचार कर रहे हैं?
ये भी तो पाँच सात आदमी डोर टू डोर कर रहे हैं और शायद कल से जो है पाबंदी कुछ खुलेगी, उससे फिर उस हिसाब रैलियों के हिसाब से करेंगे, जैसे चुनाव आयुक्त का निर्देश होगा उसका पालन करेंगे और डोर टू डोर फिलहाल चुनाव प्रचार कर रहे हैं कांग्रेसी।
2017 में सुबोध राकेश बीजेपी से चुनाव लड़े थे, बहुत भारी टक्कर दी थी कांग्रेस को। इस बार वो बसपा से चुनाव लड़ रहे हैं। ये भगवानपुर सीट जो है परंपरागत रूप से बसपा की मानी जाती है। उनके बड़े भाई सुरेंद्र राकेश जो है बसपा से दो बार चुनाव जीते। इस बार कितना कड़ा मुकाबला मान रहे हैं?
देखिए, मेरे हिसाब से जो है पहली बात तो बसपा uttar pradesh में नहीं, Uttarakhand में तो क्या रहेगी, और मुझे लगता है कि बीजेपी और बसपा में ये होड़ रहेगी कि कौन सा दूसरे नंबर पर आवे।
बीजेपी ने आपके घनिष्ठ मित्रों में शुमार मास्टर सत्यपाल, जिसको 2012 में कांग्रेस ने और आप लोगों ने मिलकर यहाँ चुनाव लड़ाया, उसके बाद भगवानपुर से नगर पंचायत चुनाव लड़ाया कांग्रेस ने उन्हें, वो आज बीजेपी में शामिल हो गए। बीजेपी ने उन पर दांव खिलाया है। क्या मान रहे हैं, कितना साथ देंगे लोग उनका?
देखिए, जो बीजेपी का वोटर है वो बीजेपी को साथ देगा, हम कांग्रेसी हम कांग्रेस साथ देंगे। हमने कांग्रेस से उन्हें चुनाव लड़ाया, कोई निर्दलीय चुनाव लड़ाया, वो बीजेपी में चले गए। बीजेपी वाले उनके साथ जाएंगे, कांग्रेस वाले कांग्रेस के साथ जाएंगे। हमारा कोई व्यक्तिगत संबंध है हो सकते हैं, बाकी पार्टी कोई संबंध नहीं है।
पार्टी के कोई संबंध नहीं है, लेकिन मुकाबला आपको उनका पता है राजनीतिक इतिहास, वो आज तक शायद कोई चुनाव नहीं जीते यहाँ से। इस बार क्या बीजेपी यहाँ परचम लहराएगी?
नहीं, वो चुनाव तो कोई नहीं जीतते, बाकी बढ़िया सीधे भले आदमी हैं। बीजेपी दू, पहले दूसरे नंबर की लड़ाई लड़ेगी यहाँ।
मास्टर सत्यपाल सीधे आदमी हैं, दूसरे नंबर की लड़ाई पे हैं वो। इस बार सरकार बना रहे हैं कांग्रेस यहाँ पे?
देखिए, कांग्रेस जो फुल बहुमत से यहाँ कांग्रेस सरकार बना रही, चौवन सीटा जीत का आ रही कांग्रेस, और हरीश रावत जी के नेतृत्व में सरकार बना रही।
क्या गुटबाजी कांग्रेस में नहीं है? क्योंकि अभी तक टिकटों पे मारामारी हो रही है।
नहीं, गुटबाजी नहीं, गुटबाजी है तो टिकट तो जो है हाई कमान से होने हैं, कोई टिकटों मारे मारे नहीं है। और यहाँ के नेता तो हरीश रावत ही है,
हरीश रावत जी नेता हैं, मुख्यमंत्री हरीश रावत होंगे।
मुख्यमंत्री हरीश रावत होंगे।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ पूर्व कैबिनेट मंत्री राव फरमूद जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि भगवानपुर में ममता राकेश को जिताने के लिए यहाँ की जनता पुरजोर कोशिश कर रही है और निश्चित ही ममता राकेश को जिताकर विधानसभा भेजेंगी और हरीश रावत को मुख्यमंत्री बनाएंगे। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, news world India, Haridwar.